हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे SSC CGL 2021 का जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है उसके बारे में। तो दोस्तों, आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स भली भांति जानते होंगे कि एसएससी ने सीजीएल का नोटिफिकेशन आउट कर दिया है 2021 के लिए। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में यही बात करेंगे कि कैसे आपको कम से कम टाइम की प्रॉपर यूटिलाइजेशन करके अपना टीयर वन अच्छे से पास करना है, ताकि आप फर्दर टीयर टू और टीयर थ्री के लिए एलिजिबल हो जाओ। दोस्तों, सबसे पहली बात मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों टीयर वन जो आपका सबसे पहले मतलब SSC CGL का सबसे पहले जो एग्जाम होगा आपका टीयर वन, उसको एसएससी बोलता है। तो दोस्तों टीयर वन में क्या रहता है, अगर आपकी मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप बताने वाला हूं, शायद ये कोई बताता हो कि दोस्तों मियर कट ऑफ क्लियर करने से कुछ नहीं होने वाला। जैसे दोस्तों सपोज 130 कट ऑफ गई है आपकी 200 में से, तो दोस्तों आपको मिनिमम मिनिमम आपके 140 या 150 मार्क्स होने चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर आपके 130 के आसपास ही नंबर है, 131, 132, तो दोस्तों सिलेक्शन थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। चाहे दोस्तों आप आगे बहुत मेहनत कर लो, उससे भी थोड़ा इतना इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला। तो दोस्तों सिंपल सी बात है कि आप अगर एग्जाम में जा रहे हो तो दोस्तों आप ये मत सोच के जाओ कि हाँ बस मुझे कट ऑफ क्लियर करनी है, आगे मेरा हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों टीयर वन के मार्क्स बहुत मैटर करते हैं। तो दोस्तों आपको सोचना है कि मुझे कट ऑफ ही क्लियर ही नहीं करनी है, मुझे कट ऑफ से 10-20 नंबर ऊपर ही मान के चलने हैं, ऊपर ही लेके चलने हैं। आप अपने मॉक में भी उसके हिसाब से एनालाइज करना। दोस्तों अब मैं बताता हूं आपको कि SSC CGL का जो टीयर वन का सिलेबस है वो क्या है। तो दोस्तों टीयर वन में ये चार चीजें आती हैं। और दोस्तों इन चार चीजों की अगर मैं बात करूं डिफिकल्टी के हिसाब से, वैसे तो दोस्तों हर किसी का हर किसी चीज को आ, हर किसी चीज के लिए पर्सपेक्टिव अलग अलग होता है, मगर मैं एक सिंपल सी अगर मैं कॉमन कॉमन एक बात करूं, कॉमन मतलब एक कैंडिडेट्स की ओपिनियन की बात करूं, तो दोस्तों जीके का सेक्शन ऐसा सेक्शन है दोस्तों, जनरल अवेयरनेस की मैं बात कर रहा हूं, तो दोस्तों जनरल अवेयरनेस का सेक्शन ऐसा सेक्शन है जिसमें जिसमें अगर आप स्ट्रांग हो या आप अच्छे से तैयारी इसकी कर लेते हो तो दोस्तों आप 25 में से, मैं ज्यादा नहीं कहूंगा, आप 18-19 नंबर आराम से ले सकते हो। क्योंकि दोस्तों इसमें क्या है, आपको मतलब आपको एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर के हिसाब से चलना है, आपको करंट अफेयर्स कवर करना है, आपको जनरल साइंस कवर करनी है। और दोस्तों एसएससी के प्रीवियस ईयर के जो सीजीएल के एग्जाम आए हैं आप उन सबको एनालाइज कीजिएगा, उन सबको देखिए कि हाँ किस तरह के क्वेश्चंस मेरे आ रहे हैं और उसके हिसाब से आप जनरल अवेयरनेस की तैयारी करो। और दोस्तों जनरल अवेयरनेस का ऐसा सेक्शन है, हाँ अगर कभी बहुत मुश्किल एग्जाम आ जाता है तो अलग चीज है। आ, कई कई बार ऐसा भी होता है कि जनरल अवेयरनेस में कैंडिडेट मुश्किल से 12-13 नंबर ही क्रॉस करता है, कई कई बार ऐसा हो जाता है। पर दोस्तों आप कोशिश करना कि आप इस सेक्शन को स्ट्रॉन्ग कर लो, क्योंकि दोस्तों ये सेक्शन आपको और उसे आगे पहुंचा देगा। क्योंकि दोस्तों जनरल अवेयरनेस के सेक्शन में क्या होता है, एक तो हमें पर्टिकुलर क्वेश्चन में जो हमें आता है उसमें दोस्तों हमें 10 से 15 सेकंड भी नहीं लगते। अगर कई क्वेश्चन हमें आते हैं, हम 5 सेकंड में भी उनको बस देख के करना ही तो है, उसमें कुछ सॉल्व थोड़ी करना है, तो बस हमें देख के आ, आ जाते हैं वो। क्योंकि दोस्तों ये सेक्शन रामबाण की तरह आपके लिए प्रूव होगा, क्योंकि दोस्तों इसमें एक तो टाइम बहुत कम लगता है और दोस्तों दूसरा इसमें क्या है, इसमें अगर आपको क्वेश्चन आता है आपको सीधे नंबर मिल जाएंगे, अगर नहीं आता तो छोड़ दो, आता है तो सीधे नंबर मिल जाएंगे, कुछ सॉल्व नहीं करना, कुछ नहीं करना। तो दोस्तों इसको प्रायोरिटी बना लो और ज़्यादा नहीं तो करंट अफेयर्स अपने इतने स्ट्रॉन्ग कर लो कि हाँ, और बाकी चीज़ों को छोड़ो, अगर करंट अफेयर्स से क्वेश्चन आए तो आप अच्छे से अटेम्प्ट कर लो। और एसएससी में पिछले एक साल तक के करंट अफेयर्स आपसे पूछे जाते हैं। उसके बाद मैं बात करता हूं दोस्तों इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन की। दोस्तों इंग्लिश का ऐसा है, इंग्लिश एसएससी में इतनी मुश्किल लेवल की नहीं आती। अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है, जैसे कई कैंडिडेट्स की पहले से ही स्कूलिंग से ही इंग्लिश थोड़ी अच्छी होती है, तो दोस्तों उनको डेफिनेटली इस पर एडवांटेज है। बट जिनकी इंग्लिश ज़्यादा अच्छी नहीं है दोस्तों, वो भी आसानी से तैयारी करके, आसानी से डेली या तो आप एडिटोरियल पढ़ो या आप थोड़ी रीडिंग करो, क्योंकि दोस्तों रीडिंग बहुत ज़रूरी है इंग्लिश के लिए। रीडिंग से दोस्तों सिर्फ आपकी वोकैब ही इंप्रूव नहीं होती, बल्कि आपका कॉन्फिडेंस भी बिल्ड होता है कि हाँ मुझे ये मतलब समझ आ रहा है पढ़ के, और ये मुश्किल लैंग्वेज भी मुझे अच्छे से समझ आ रही है। दूसरी बात हो गई दोस्तों इंग्लिश की। अब बात आती है दोस्तों जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की। दोस्तों अब मैं कंपेयर करूंगा बैंक और एसएससी की रीजनिंग को। दोस्तों बैंकिंग और एसएससी की रीजनिंग में मेजर क्या फर्क है कि दोस्तों बैंक की रीजनिंग एसएससी की रीजनिंग के मुकाबले टफ है, काफी टफ है। तो दोस्तों एस क्योंकि ना तो एसएससी की रीजनिंग में पजल आती ना कुछ और आता, इसमें दोस्तों बहुत ही छोटे छोटे टॉपिक्स आते हैं जिनकी बस आपको मियर प्रैक्टिस करनी है। पहले आपको थोड़ा कंसेप्ट सीखना है कि हाँ ये कैसे हो रहा है, कैसे पैटर्न बन रहा है, ये कैसे हो रहा है, बस उसके बाद आपको प्रैक्टिस ही करते जाना है लगातार। दोस्तों रीजनिंग सिर्फ reasoning is analogous to practice, reasoning का तो दूसरा नाम ही प्रैक्टिस होना चाहिए था, क्योंकि दोस्तों जिसकी प्रैक्टिस अच्छी है उसकी रीजनिंग अच्छी है। तो दोस्तों रीजनिंग तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों बात आती है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की। अब बहुत सारे कैंडिडेट्स का दोस्तों क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, या मैं बात करूं मैथ्स, ये दोस्तों वीक होता है। दोस्तों इसके वीक होने की वजह यह है कि दोस्तों एग्जाम में हमें एक लिमिटेड टाइम मिलता है, हमें सिर्फ एक घंटा मिलता है, उसमें हमें इसके 25 क्वेश्चन होते हैं और इसके 12-13 क्वेश्चन बनाने भी हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट टास्क हो जाता है। तो दोस्तों मैं आपको एक बहुत सिंपल सी बात बताऊंगा। सबसे पहले आप क्या कीजिए, मैथ्स का एक एक टॉपिक खोलिए अपने सामने, सिलेबस खोलिए, एसएससी की साइट पे जाइए, सिलेबस खोलिए और एक एक टॉपिक देखिए मैथ का, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का एक एक टॉपिक क्या है उसको। उसके बाद दोस्तों हर एक टॉपिक को आप डिटेल में देखिए कि हाँ किस टाइप के क्वेश्चन इससे पूछे जा रहे हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो होंगे उनको दोस्तों जरूर ही एनालाइज कर लेना कि हर एक टॉपिक से किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। उसके बाद आप उसी सेम टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए रेगुलर बेसिस पे। और दूसरी मैं बात करता हूँ मॉक्स। सबसे इंपॉर्टेंट प्ले करेगा जो रोल वो है मॉक्स। अगर कोई कैंडिडेट सोचता है मैं बिना मॉक टेस्ट दिए एग्जाम क्लियर कर लूंगा, तो दोस्तों वो बहुत ही इलॉजिकल बात होगी, बिना सर पैर की बात होने वाली है। क्योंकि दोस्तों मॉक्स आपका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। आप रेगुलरली मॉक्स दीजिए, ऐसा मत सोचिए कि पहले मैं पूरी तैयारी कर लूं उसके बाद ही मैं मॉक दूंगा। नहीं, आप थोड़ी थोड़ी तैयारी कीजिए, थोड़ा थोड़ा सीखिए और मॉक्स दीजिए। दोस्तों पहले मॉक में कोई भी 200 में से 100 नहीं, नहीं, नहीं पार कर सकता, क्योंकि दोस्तों इतना आसान होता तो सारी दुनिया ये एसएससी का एग्जाम क्वालिफाई कर लेती। मगर आप रेगुलरली जब मॉक देंगे आपके 130 नंबर भी आएंगे, आपके 150 नंबर तक भी आएंगे। तो दोस्तों आपका कॉन्फिडेंस एक बिल्ड होगा कि हाँ मेरे नंबर आ रहे हैं और मैं कट ऑफ के पास जा रहा हूँ या मैं कट ऑफ आसानी से क्लियर कर रहा हूँ। तो दोस्तों सिंपल सी बात है कि आपको मॉक्स रेगुलर बेसिस पे देने हैं। कई कैंडिडेट्स दोस्तों क्या करते हैं, सोचते हैं पहले मैं सिलेबस तो कंप्लीट हुआ नहीं, मॉक क्या दूं। मगर दोस्तों मॉक बहुत इंपॉर्टेंट है आपके सिलेक्शन के लिए। अगर आपको टाइमली सिलेक्शन चाहिए तो दोस्तों मॉक्स रेगुलरली दीजिए। अब मॉक्स के लिए मैं कोई सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप किसके मॉक दो, आ, किसी के भी दोस्तों आप मॉक दो, सबके मॉक एक जैसे होते हैं, बस 19-20 का फर्क होता है। बस आप मॉक रेगुलरली दो। तो दोस्तों टीयर वन के लिए अगर आप ये सारी चीजें करोगे तो दोस्तों टीयर वन आपका क्लियर हो सकता है। हो क्या सकता है, डेफिनेटली क्लियर होगा। बट आपकी जो प्रैक्टिस है उसमें कोई कमी नहीं होनी चाहिए, आपके मॉक बहुत ज्यादा होने चाहिए और सेल्फ एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। दोस्तों जब आप मॉक दो, सिर्फ मॉक देना ही नहीं है, उसको अच्छे से एनालाइज करना है कि मेरे मॉक में अगर 80 नंबर आए हैं तो मेरे कहाँ नंबर कटे हैं या मेरे किस सेक्शन में सबसे कम नंबर आए हैं। तो दोस्तों उस सेक्शन को आप टारगेट कीजिए और उस सेक्शन को फर्दर स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कीजिए। उसके बाद दोस्तों टीयर वन के बाद ये वीडियो मैं सोच रहा था कि अगर मैं टीयर टू भी इससे बता दूं तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों मैं एक और वीडियो में आपको टीयर टू की भी स्ट्रेटजी बताऊंगा कि कैसे आप टीयर टू के लिए टीयर टू को फोकस कर सकते हैं और कैसे अपना स्कोर मैक्सिमाइज कर सकते हैं। और टीयर वन में दोस्तों मैं आपको बता दूं, कट ऑफ से आपको कोशिश करनी है कि आपके 10 से 20 नंबर ज्यादा हो, इसीलिए प्रैक्टिस आज से ही शुरू कर दीजिए, अपने सारे टॉपिक्स आज से ही पकड़ लीजिए और उनको एक एक करके स्ट्रॉन्ग करना शुरू कर दीजिए। ताकि दोस्तों एक पर्टिकुलर मैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करूं, एक उसका टॉपिक पकड़ लीजिए, अगर उस टॉपिक का हाई से हाई लेवल भी सवाल आ जाए वो भी आपसे बन जाए। दोस्तों इस लेवल की आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए, इस लेवल के डेडिकेशन से आपका एग्जाम पहले अटेम्प्ट में क्लियर हो जाएगा। All the best.